हाय फ्रेंड्स, आपके अपने एंजॉय इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ जानिए आपका जन्म समय आपके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताता है। ये तो हम सभी जानते हैं कि भारतीय ज्योतिषी शास्त्र में जन्म समय को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। जन्म समय के हिसाब से ही जन्म कुंडली बनाई जाती है, जिसका हमारे जीवन में बहुत ही महत्व होता है तथा हमारे भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में भी आभास हो जाता है। तो आइए जानते हैं आपका जन्म समय आपके बारे में क्या बताता है। जिन लोगों का जन्म सुबह चार बजे से लेके छह बजे तक होता है, वे लोग बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। आपका सूर्य पहले से ही घर में मौजूद है। यह आपको अच्छा स्वास्थ्य और आत्मविश्वास दे रहा है। आप किसी भी बात को लेकर दृढ़ता से टिके रहते हैं और आपका भविष्य अच्छा है। जिन लोगों का जन्म सुबह छह बजे से लेकर आठ बजे तक होता है, उनका सूर्य बारहवें घर में है। यह आपकी जिंदगी में रहस्यपूर्ण बदलाव लाएगा, जिसकी व्याख्या करना मुश्किल है। आप सख्त दिनचर्या अपनाएं तथा दिमाग को शांत बनाए रखें। जिनका जन्म सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक होता है, उनका सूर्य ग्यारहवें घर में है। इसका अर्थ यह है कि आपके बहुत सारे दोस्त होंगे। आपका ज्यादातर समय शुभचिंतकों और दोस्तों से हालचाल जानने में बीतेगा। आप जिस चीज के जितने हकदार हैं, उससे अधिक ही आपको मिलता है। जिन लोगों का जन्म दोपहर में 12 बजे से लेकर 2 बजे तक हुआ है, उनका सूर्य नौवें घर में है। सूर्य की यह स्थिति आपकी यात्रा भरी जिंदगी जीने, दार्शनिक, धार्मिक, तेज दिमाग और प्रसिद्ध होने की ओर संकेत करती है। सूर्य का नौवां घर अच्छे भविष्य की ओर संकेत करता है। आपको आपका भाग्य चमकता हुआ नजर आ सकता है। जिन लोगों 10 बजे से 12 बजे तक होता है, इनका सूर्य दसवें घर में मौजूद है। कहा जाता है कि यह सूर्य का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। आप अपने प्रोजेक्ट्स और प्लान काफी अच्छी तरह से पूरे करते हैं। दुनिया की नजरों में आप हमेशा अच्छे साबित होंगे। जिनका जन्म दोपहर दो बजे से शाम चार बजे तक हुआ है, इनका सूर्य आठवें घर में है। कहा जाता है कि ऐसे लोगों को कई बार ट्रस्ट, सार्वजनिक फंड, बैंकिंग आदि में थोड़ी सी समस्या हो सकती है, लेकिन आप अपनी मेहनत के बल पर अपनी परेशानियों से आसानी से पार लेंगे। जिनका जन्म शाम को चार बजे से छह बजे तक होता है, ऐसे लोगों का सूर्य सातवें घर में है। ज्योतिषी शास्त्र में इसे साझेदारी का घर कहा जाता है। शादी आपको दूसरे लोगों के मुकाबले अधिक प्रभावित करेगी, इसीलिए अपनी शादीशुदा जीवन को सफल बनाने का प्रयास करें।
आपको कुछ ऐसे काम को चुनने की आवश्यकता है जो आपको लोगों से सीधे संपर्क करने की आज़ादी देता हो। जिनका जन्म शाम को छह बजे से रात आठ बजे तक होता है, इन लोगों का सूर्य छठे घर में है। माना जाता है कि आपकी ज़िंदगी में आपको अपने साथियों, अपने दोस्तों का सहयोग मिल सकता है। आप समाज सेवा की ओर अधिक ध्यान देंगे। आपकी आदत आपको लंबे समय तक कामयाबी और सम्मान दिलाएगी। जिनका जन्म रात को आठ बजे से लेकर दस बजे तक हुआ है, इनका सूर्य पांचवें घर में मौजूद है, जिसका अर्थ होता है कि ज़िंदगी के प्रति आशावादी नजरिया और मौके तलाशने की इच्छा शक्ति प्रदान हो सकती है। आप अपनी ज़िंदगी में एक महान प्रेमी साबित हो सकते हैं। जिनका जन्म रात को 10 बजे से लेकर 12 बजे तक हुआ है, कहा जाता है कि इनका सूर्य चौथे घर में है, जो घर और संपत्ति के लिहाजा से बेहतरीन स्थान है। आप ज़मीन रियल एस्टेट के मामले में लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जिनका जन्म रात को 12 बजे से लेकर 2 बजे तक हुआ है, ऐसे लोगों का सूर्य तीसरे घर में मौजूद है, जो आपको बौद्धिक क्षमता, यात्रा करने की चाहत, उच्च स्तर के रोमांस को दर्शाता है तथा सूर्य की स्थिति आपको बेहतरीन सामाजिक जीवन देगी। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी यह इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो हमारे एंजॉय इंडिया चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.